नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। लैंड फॉर जॉब्स मामले में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने राबड़ी देवी, मीसा भारती और हेमा यादव को सुनवाई की अगली तारीख तक अंतरिम जमानत दे दी है। कोर्ट ने तीनों को एक लाख का बेल बॉन्ड भरने को कहा है। मामले की अगली सुनवाई 27 फरवरी को होगी। राबड़ी देवी, मीसा भारती और हेमा के साथ हृदय आनंद को भी कोर्ट ने अंतरिम जमानत दे दी है। जज विशाल गोगने की कोर्ट में सुनवाई हुई। मीसा भारती व्हीलचेयर पर बैठकर कोर्ट पहुँची थी। ईडी ने कोर्ट में चार हजार सात सौ इक्यावन पन्नों की चार्जशीट दाखिल की। इसके बाद कोर्ट ने नोटिस जारी कर ईडी से जवाब मांगा है। जानकारी के मुताबिक राबड़ी देवी, मीसा भारती, हेमा यादव और हृदय आनंद चौधरी की तरफ से कोर्ट में रेगुलर बेल फाइल किया गया था। कोर्ट में आरोपियों की याचिका पर सुनवाई के दौरान ईडी ने इसका विरोध किया। ईडी ने रेगुलर बेल के खिलाफ जवाब दाखिल करने की बात कही। ईडी ने कहा कि मामले की जांच चल रही है, ऐसे में इन्हें रेगुलर बेल नहीं दी जानी चाहिए। ईडी की दलील पर कोर्ट ने कहा कि जब सीबीआई के केस में सभी आरोपी जमानत पर हैं तो इन्हें जमानत मिलनी चाहिए। आरोप है कि लालू प्रसाद ने रेल मंत्री रहते हुए रेलवे में नौकरी देने के बदले अपने और अपने परिवार के लोगों के नाम पर जमीन और फ्लैट की रजिस्ट्री कराई थी। बिहार में सरकार बदलते ही लैंड फॉर जॉब्स मामले में राजद सुप्रीमो लालू यादव की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। ईडी और सीबीआई दोनों जांच एजेंसियों का शिकंजा लालू परिवार पर कसता जा रहा है। ईडी ने 29 जनवरी को लालू प्रसाद यादव से 10 घंटे तक पूछताछ की तो 30 जनवरी को पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से लगभग 8 घंटे तक सवाल जवाब किए गए थे। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।